देख सकते हैं आप कितना टेस्टी और डिलीशियस बना है और बहुत ही कम मसालों में मैंने इसको बनाया है। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों से शेयर करूँगी मटर पनीर की रेसिपी। तो चलिए समय ना बढ़ाते हुए अब रेसिपी को शुरू करते हैं। कढ़ाई गर्म हो चुका है, उसमें हम दो चम्मच ऑयल डालेंगे और पनीर को हम फ्राई कर लेंगे। ज़्यादा नहीं करना है, बस दो मिनट तक इसका कलर चेंज होने तक। पनीर को दोनों तरफ़ से सेक लेंगे उलट के। तो दोनों तरफ़ से सिक चुका है, अब हम इसको निकाल लेंगे प्लेट में। तो मैंने गैस पे कढ़ाई रख दिया है, कढ़ाई गर्म हो चुका है, उसमें मैं दो टेबल स्पून ऑयल डाल दूँगी। तो यहाँ पे मैंने दो रफली चॉप किया हुआ प्याज लिया है, इसको भी डाल देंगे। और दो इंच मैंने अदरक का टुकड़ा लिया है, चार से पाँच लहसुन की कलियाँ, इन सारी चीज़ों को डाल के हम दो से तीन मिनट तक भून लेंगे। तो प्याज हमारा भुन चुका है, अब हम प्याज को निकाल लेंगे और इसी कढ़ाई में हम टमाटर को भी थोड़ी देर पका लेंगे। तो उसी कढ़ाई में मैं टमाटर को भी पका लूँगी। यहाँ पे मैंने ऑयल नहीं डाला है, उसी ऑयल में मैं टमाटर को भी पका लूँगी। तो टमाटर भी हमारा हल्का सा गल गया है, अब इसको भी उतार लेंगे और ठंडा करके ग्राइंड कर लेंगे। तो यहाँ मैंने टमाटर और प्याज ग्राइंड कर लिया है, अब चलिए बनाने चलते हैं। तो टमाटर और प्याज फ्राई करते समय कढ़ाई में थोड़ा सा ऑयल बच चुका था, उसमें मैं थोड़ा सा और ऑयल डाल दे रही हूँ। तो ऑयल हमारा गर्म है, उसमें मैं एक चम्मच जीरा डाल रही हूँ। तो जीरा हमारा चटक चुका है, इसी के साथ हम मसाले डाल देंगे। तो मैं आधा चम्मच यहाँ पे हल्दी पाउडर डाल रही हूँ, एक चम्मच धनिया पाउडर, गरम मसाला एक चम्मच, लाल मिर्च पाउडर अपने टेस्ट के अनुसार। तो मसालों को हम भून लेंगे। ध्यान रहे यहाँ पे ऑयल ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, नहीं तो मसाला हमारा जल जाएगा और अच्छे से ये भून नहीं पाएगा। तो मसालों को मैंने अच्छे से भून लिया है। अब ग्राइंड किया हुआ प्याज हम डाल देंगे यहीं पे। इसको मसाले के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। प्याज और मसाले को थोड़ी देर भूनने के बाद अब टमाटर प्योरी भी डाल देंगे और इसको भी चला के हम अच्छे से भून लेंगे।
तो आप देख सकते हैं मसाला कितना अच्छे से भून चुका है, इसमें अच्छे से कलर आ चुका है ऊपर ऊपर, आप देख सकते हैं। तो अब इसमें मटर डाल देंगे। मैं यहाँ पे एक बाउल मटर ली हूँ, ये फ्रोज़न मटर है। आप चाहें तो यहाँ पे फ्रेश मटर ले सकते हैं। मटर को थोड़ा देर गर्म पानी में उबाल देंगे तो वो बिल्कुल सही हो जाएगा। तो फ्रोज़न मटर है, मैं इसको डायरेक्टली ऐसे ही डाल दे रही हूँ। तो इसी के साथ हम पानी डाल देंगे। पानी आप अपने हिसाब से डालिए और चला के इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो इसी के साथ हम पनीर को भी डाल देंगे। अब स्वाद के अनुसार डाल देंगे नमक। नमक मैंने यहाँ सबसे लास्ट में डाला है और चला के इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ढक के इसको दो से तीन मिनट हम पका लेंगे। तो अब हम ढक्कन लगा के दो से तीन मिनट तक इसको पका लेंगे। तो तीन से चार मिनट हो चुका है पकते हुए। ये मैंने कसूरी मेथी लिया है, इसको हाथों से थोड़ा सा क्रश करके हम पनीर में डाल देंगे। इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। अगर आपके पास हो तो ज़रूर डालिए। अब हम इसको उतार लेंगे सर्व करने के लिए। तो इसको भी अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। अब हम पनीर को उतार लेंगे। ये सर्व करने के लिए बिल्कुल तैयार है। अब इसको हम उतार लेंगे। तो मटर पनीर सर्व करने के लिए बिल्कुल तैयार है। आप देख सकते हैं कितना टेस्टी और डिलीशियस बना है। आप इसको चावल, रोटी, पराठे, नान के साथ खाइए और मज़े लीजिए। अगर वीडियो पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching. Bye bye.